इन्डक्शन ठीक है तो इसको शुरू करेंगे बच्छा फारड़ेज लॉस है तो यह तुम्हारा जो लॉस है बच्चा यह observation पर बेस्ट था ठीक है ऐसा तो यह लॉस क्या बोलता है if Magnetic Flux、 through a Closed Conducting Loop if Magnetic Flux through a Closed Conducting Loop changes with time and EMF is induced in the loop if magnetic flux through a closed conducting loop changes the time and EMF is induced in the loop induced EMF is given by the induced EMF given by E is equal to minus d phi by dt rate of change of magnetic flux with respect to time phi kya hai yaha par magnetic flux ठीक है ऐसा और यहाँ पर minus sign minus sign is for lens law minus sign is for lens law ठीक है ऐसा अब देखो बच्चा यह क्या बोलता है law यह ठीक है देखो ऐसा मान लो कि यह तुमारा एक loop है है ना बच्चा ऐसा एक loop है और यहाँ पर तुम्हारा एक magnet है यह न नौर्थ पोल और ये south pole ठीक है तो जड़ा बताओ बच्चा इसको magnet को यहाँ पास लेते आएंगे है ना अगर मान लो कि magnet तुमारा इस loop को approach कर रहा है with a velocity V तो यहाँ यह सब points पे magnetic field का strength change करेगा की नहीं करेगा बोले बच्चा करेगा ना तो यहाँ पर तुमारा magnetic flux phi तुमारा क्या होता है बच्चा b vector dot a vector तो area तो fix हो गया है यह b vector का strength है जो क्या होगा increase करेगा तो क्या यह वाला जो flux है वो change करेगा की नहीं करेगा बोलो flux जो है will change with time change करेगा तो यह flux अगर change करेगा ना इस लूप में बच्चा एक current आ जाएगा इस लूप में current आ जाएगा ठीक है ना और current बच्चा इस तरह से आएगा ठीक है बस इतना तुम्हें जानना है कि current आएगा भी direction जो है मैं अपना knowledge पर लिख रहा हूँ जो तुम्हें नहीं बताया हूँ मैं भी जो कि मैं बताऊंगा ठीक है ना ऐसा current इस तरह से आएगा ठीक है तो यह current आया तो बिना EMF का current नहीं आता है इसलिए उसने क्या बोलाता है फैरडल ने यह एक EMF induced होता है इतना बात सब कुछ संज माया बोले बच्चा यह फैरडल हो सब को clear हुआ येस और नो अब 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 ये सब लिख लिया बच्चा तो this negative sign is for lens law and this law this law gives us the direction of induced EMF this law gives us the direction of induced EMF अब ये लोग कैसे काम करता है ये भी जानते हैं बच्चा हम लोग ताकि हम लोग इस arrow को किधत लगाना है ये जानना सीखेंगे ठीक है ऐसा तो देखो बच्चा क्या लिखेंगे lens law रोमित अपने आपको mute कर लो बच्चा lens law तो lens law क्या है बच्चा देखो it gives direction of induced EMF ठीक है ये क्या बोलता है the EMF is induced in such a way that the current produced will oppose the change in flux oppose the change in flux का मतलब क्या हुआ समझो तो जैसे बच्चा ये तुमारा magnet जो है ये तुमारा जो magnet है बच्चा ये magnet जैसे तुमारा इधर पास में आ रहा है तो flux क्या हो रहा है increase कर रहा है यहाँ पर क्या होगा In इक्रीज कर रहा है तो वो इन्क्रीज कर नहीं देगा तो नहीं देगा कैसे यह क्या करेगा बच्चा ही सर्ण ओ, यह करेंट जो एस डारेडशेंट में तो इस डारेड़ करने के लिए करilight को इस तरह से जाना पड़ेगा बात संजब आया बोलो बच्चा यह सरनो छीक कर ऐसा दूसरा example लेवगज़ दूसरा example लेवगज़ ऐसा मान लेते हैं यही तुमारा loop है ठीक है ऐसा और यह तुमारा magnet है नार्थ पोल और यह साउथ पोल और ये बच्चा लेट से कि इधर भाग रहा है तो जो magnetic field इस तरह से होगा ये सब बच्चा कमजोर हो जाएगा कमजोर होने लगेगा तो तुम्हारा flux क्या होगा बच्चा flux जो होगा decrease करेगा तो ये decrease भी नहीं होने देगा तो क्या करेगा बच्चा बताओ ये चाहेगा कि इस तरह के B को create किया जाए जो induced current आएगा वो इस तरह का B को create करेगा ठीक है तो ऐसा B कैसे लेके आएंगे जब current मेरा इस तरह से होगा चेक करो सही बात है ना बच्चा लोग ठीक है ऐसा करने डागे ठीक है तो यहां पर इस तरह से होगा ठीक है चलो आगे बढ़े बोलो इसको लिख लो फिर आगे बढ़ते हैं यहां पर एक बात लिखना है बहुत इंपोर्टन बात है पता है क्या अबना इसको आगे बहुत बात है पता है और इसको आगे बीख स्था हाँ बोले बच्चा सर एनर्जी कंजर्व करने से मतलब यह कैसे आ जाए हाँ हाँ यह मैं प्रूव करूँ बच्चा यह मैं बताऊंगा ठीक है ना यह मैं बताऊंगा ठीक है चलो आगे बढ़ें बोले बच्चा यह सर नो कैसे So now we'll try to understand how lens law is based on conservation of energy How lens law is based on conservation of energy How lens law is based on How lens law is based on Conjurvation of energy ठीक है ऐसा देखो To तो मान लेते हैं वही example लेते हैं बच्चा ऐसा जो पहले लिए थे ठीक है ना ऐसा ये लूप है ठीक है ये North Pole ये South Pole ठीक है ऐसा और ये तुम्हारा बच्चा इधर velocity V से जा रहा है ठीक है तो lens law के हिसाब से बोलो बच्चा direction कैसा होना चाहिए था इस तरह से होना चाहिए था ना बोलो yes or no जलत बोल दिये हैं ऐसा होना चाहिए था सही बात है ना ऐसा होना चाहिए ना lens law के साब से बोलो according to lens law the direction of the current should be like this ठीक है तो ये lens law ने ऐसा बोला था लेकिन हम लोग क्या करेंगे हम लोग बच्चा क्या करेंगे इसका opposite मान लेंगे कि ऐसा assumed opposite of what is given by lens law lens law के साब से जो आता है उसका opposite ले लिए ठीक है लेने में क्या दिकत लेते बच्चा है ना अब देखो इस तरह से करेंगे तो magnetic flux कैसा create होगा इस तरह से create होगा बोले बच्चा yes or no बताओ तो कहने का मतलब है तुम्हारा बच्चा इधर north pole के तरह behave करेगा ये face और ये face तुम्हारा south pole के तरह behave करेगा बोलो बच्चा सही बात है इतना संज में आया yes or no बोलो अब देखो ये south pole और ये north pole attract करेगा कि नहीं करेगा बताओ करेगा तो ये बच्चा क्या होगा attractive forces को मिलेगा velocity increase speed increase करेगा kinetic energy increase करेगा बहुत बढ़ी है increase करने दो ठीक है ऐसा अब देखो बच्चा जैसे तुम्हारा यहां से और तेजी से approach करेगा तो यहां का क्या होगा बच्चा flux change है ना d5 by dt यह क्या होगा और increase कर जाएगा increase this imply current जो होगा वो भी increase करेगा बच्चा जो इस इंप्लाई जो heat produced होगा heat energy जो होगा है ना i square r का form में जाएगा वो भी तुम्हारा increase करेगा ठीक है तो देखो बच्चा क्या हुआ काइनेटिक energy बढ़ने लगा और heat energy भी बढ़ने लगा वा है ना तो दोनों ही energy बढ़ने लगा ठीक है कहीं से किसी को इनर्जी देना पड़ेगा न बच्चा तभी तो energy तुम्हारा system का बढ़ेगा कहीं से तो बहुत energy आना चाहिए तभी तो इस25 energy बढ़ेगा नहीं तो अगर मान लेते दोनों अपने आप में काम कर रहा है तो एक energy घटना चाइए दुसरा लेंगे एक और पस्पेक्टिव देते हैं ठीक है ना एक और पस्पेक्टिव देते देखके ऐसा मार लेते हैं बच्चा कि इस तरह से हो गया इसा कि यही इस तरह से है है ना अभी क्या करेंगे घर में एक छोटा सा मैगनेट लेंगे ऐसा सोचते अगर कॉंजरिवेशन अफ एनर्जी को वाइलेट नहीं करता I mean समझो कि अगर यह चीज़ सही है समझो बच्छा अगर यह चीज़ सही होना है ना तो पूरा दुनिया का एनर्जी का प्रॉब्लम खतम हो जाएगा बच्छा अगर यह चीज़ सही हो जाएगा तो बोलो कैसे देखो हम लोग क्या करेंगे घर में एक मैगनेट लेंगे और एक लूप ले लेंगा ऐसा अगर यह चीज़ सही होना होता तो क्या होगा बच्चा इसका स्क्वीड बढ़ता रहा जाएगा और यहां से बच्चा और करेंट बढ़ता रहा जाएगा तो क्या हो रहा है हमने हलका सा जटका दिया और मर एनर्जी मिला जितना मन चाहे उतना एनर्जी मिलते जा रहा है so we are creating energy out of nothing ठीक है जो कि तुमारा violet कर रहा है law of conservation of energy को are you getting this point बोलो बच्चा yes or no बोलो बोलो क्या बोलो तो बोलो ऐसे बोल सकते है कि रिंक का तो potential energy कम हो जाएगा न कैसे potential energy कम होगा बच्चा अगर minus m vector dot b vector करें हा तो नहीं नहीं समझ गया वो vector उल्टा लिये था हा थेक चलो बच्चा आगे बढ़ें बोलो so तुमारा ये क्या है not possible this thing is not possible बच्चा ठीक है ना ये not possible होगा this contradicts this contradicts take care चलो लिख लिए बच्चा लो तो बोलो आगे बढ़ते हैं अब देखो बच्चा क्या हुआ इसमें है कि अभी तक हम लोग क्या जानते हैं कि जो अगर magnetic flux change करेगा तो EMF induce होगा किस वज़ा से हुआ magnetic flux change कर रहा है तो ऐसा क्या चीज हो रहा है कि EMF वो चीज नहीं पता चला ठीक है न तो scientist लोग क्या किया सुचा कि इसको breakdown करके study करेंगे ठीक है ऐसा तो EMF E is equal to क्या है बच्चा minus d5 by dt ठीक ऐसा अब देको breakdown करते है ठीक है न फाई क्या होगा फाई is equal to b vector dot a vector this is equal to b into a into cos theta ठीक है ऐसा so e will be induced e will be induced if पहला area change कर जाए a changes दूसरा theta changes और तीसरा बच्चा capital B changes बात संज में आ रहा है बोलो बच्चा अगर इन तीनों में से कोई भी change कर जाएगा चाहें combination भी कर जाएगा तो तुम्हारा क्या होगा बच्चा flux तुम्हारा change कर जाएगा flux change कर जाएगा तो EMF induced हो जाएगा ठीक है इतना चलो संज में आ रहा है अब how do we change this area ठीक है बच्चा how do we change this area तो देखो बच्चा एक example देते देखो ऐसा बच्चा मान लेते हैं कि यह square है इस तरह से यह square है ना ऐसा और इसके पूरा बच्चा यहां पर magnetic field है भी अंदर की ओ ठीक है इसका length मान लेते हैं a है और यह भी length बच्चा a है ठीक है ऐसा अब हम लोग क्या करते हैं बता बच्चा मान लेते हैं a flexible square है this is a flexible square तो अगर तुम इसको इस तरह से खीचेगा और इधर खीचेगा ठीक है ऐसा दोन तरह से खीचेगा तो बोलो क्या यह area कम होगा yes or no बोलो बच्चा yes sir area कम हो जाएगा ठीक है तो area change कराने के लिए हम क्या किये बच्चे यह सब conductor सबको move करा दिये ठीक है एक दूसरा बच्चा हम यह भी कर सकते थे यह तो area change करा दिये दूसरा बच्चा मान लो कि वही square है तुम्हारा इस तरह से है ना इसको बच्चा इस axis के about घुमा दिये ठीक है तो बताव बच्चा angle between this v vector and the area vector will change area vector तुम्हारा क्या है अंदर चाहें बाहर वो change कर जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा थीटा changes और यहाँ क्या होगा बच्चा area changes ठीक यहाँ पर area change करेंगा वहाँ पर theta change करेंगा तो यह दोनों चीज है क्या है how do I accomplish this change how do I accomplish this change by motion of conductor by moving conductors by moving conductors ठीक है यह तो समझ गया है बच्चा कि by changing the magnetic field इसको बात में देखेंगे तो यानि कि यह पता चला कि D5 by DT से तो net EMF निकलता है वो सही है लेकिन उसके अंदर देखेंगे तो यह पता चल रहा है कि नहीं नहीं अगर हम लोग conductor को magnetic field में move कराएंगे तब भी मेरा EMF induce हो सकता है ठीक है न है न सो इसी को बच्चा बोलते है क्या emotional EMF emotional EMF ठीक है तो हम लोग क्या जानेंगे कि conductor के move करने से ऐसा क्या हो जाता है कि EMF induce होता है यह चीज़ हमारा जानना अभी आम रहेगा ठीक है इतना को लिखो कुछ doubt है तो पूछो क्या है तो कर दो कर दो किछ बच्चा हागे बड़े हैं बोलो प्सक्राइब देखो एक कांड़क्टर लो इस तरह से फे सी कह अवह में और पूरे रीजन में बच्चा 180 विंड और इस कंड़क्टर को एसे मूफ प्रॉश से ठीक है and let us take the length of the conductor length of the conductor as L ठीक है इस तरह से ठीक है तो यहाँ पर बच्चा EMF induced होगा motion conductor को हम बच्चा move करा दी है ठीक है तो अब बच्चा motion होगा ठीक है अब देखो कैसे EMF induced होगा sorry है ना कैसे होगा यह बताते हैं देखो यहाँ पर जो free electrons है है ना बच्चा free electrons है इस पर charge क्या है minus E ठीक है तो free electrons भी बच्चा तुम्हारा क्या velocity भी से move कर रहा है ठीक है तो tell me बच्चा what is the magnetic force experienced by the electrons what is the magnetic force experienced by free electrons बता बच्चा यह होगा इफ magnetic vector is equal to minus E into B vector cross B vector ठीक है ऐसा यह फोर्स का direction जरा देख के बताओ तो बच्चा किधर होगा बताओ भी cross B किधर आएगा बोलो उपर या नीचे बताओ बच्चा भी बच्चा बॉन इस तूंपार आएगा था किधर आएगा बताओ उपर लेकिन बच्चा वहां पर electron में माइनस साइन है तो फोर्स किधर आएगा बोलो नीचे बोलो नीचे नीचे तो यह आएगा इस दूआर्स क्यू अ towards q ठीक है बच्चा ये तो तुम्हारा q के तरफ जाएगा तो होगा क्या बच्चा एलेक्ट्रॉन सब तुम्हारा इधर drift हो जाएगा ऐसा इधर घसीट जाएगा ऐसा एलेक्ट्रॉन सब ऐसा आ जाएगा ठीक है तो इस तरफ क्या होगा जब पी के एंड में क्या होगा डेफिसेंसी ओफ एलेक्ट्रॉन तो यह क्या होगा बच्चा पॉजिटिव चार्ज होगा ठीक है ना ऐसा तो बताओ बच्चा पॉजिटिव चार्ज यहां आ गया और नेगेटिव चार्ज यहां पर आ गया तो पी और क्यू के बीच में पुट एलेक्ट्रिक फिल्ड किधर जाएगा बच्चा, what is the direction of electric field between P and Q, बताओ, क्या हो, किधर होगा, कैसा, ये ए आ जाएगा, ठेक है बच्चा, ऐसा, ठेक है, तो electric field is created, तो what is the electric force, electric force on charged particle, on electron, स्वरी, ये कितना होगा, बच्चा, F electric vector is equal to minus E into E vector, ये किधर लगेगा, उपर लगेगा, है न, negative E है, बच्चा, उपर लगेगा, ठीक है, ऐसा, तो, magnetic force, चाहेगा, कि नीचे कर दे, ये होगा, तुम्हारा towards P, और electric force, चाहेगा, बच्चा, कि उपर कर दे, ठीक है, तो, दोनों बच्चा, एक समय equilibrium में आएगा, at equilibrium, at equilibrium, ये क्या हो जाएगा, बच्चा, बताओ तो, net force, 0, यानि कि, if magnetic vector, plus, if electric vector, that is equal to 0, ऐसा, तो, can I say, this imply, if, मैं अटिक क्या है, बच्चा, minus E into B vector, cross B vector, plus, minus E into E vector, that is equal to 0, है न, तो, इसको, minus बढ़ाई देते हैं, और यहाँ, minus पुरा पर देते हैं, ठीक है, तो, यहाँ पर क्या होगे, बच्चा, B vector, cross B vector, plus, E vector, is equal to 0, so, this imply, E vector, is equal to, minus B vector, cross B vector, is it clear, यही, तुमारा बच्चा, electric field, induced आ जाएगा, संज मैरा सबको, yes or no, बोलो बच्चा, तो, अब देखो बच्चा, अगर electric field इस तरह से है, तो बताओ बच्चा, P और Q में, कौन higher potential पे होगा, बताओ, P, हाँ, potential difference, between, P and Q, यह क्या हो जाएगा, बच्चा, बताओ तो, V P minus V Q, is equal to, बोलो बच्चा, क्या होता है, formula for potential difference, बोलो बच्चा, क्या होता है, integration, E vector, dot DL vector, कहां से कहां तक, बोलो बच्चा, Q से P तक, with a minus sign, और यहां Q से लेकर, P तक, ऐसा, ठीक है, यह चीज़, so this imply, V P minus V Q, is equal to, now what is minus E vector, बच्चा, minus E vector, कितना हो जाएगा, V cross B हो जाएगा, ठीक है, तो यह क्या होगा, integration, dot DL vector, from Q से लेकर, P तक, ऐसा, ठीक है, so this is the value of, the induced potential difference, ठीक है, इस particular example में, what is the value of E, बच्चा, बताओ तो, is in this example, यह तो general formula है, इसको याद रखना है, यह general है, ठीक है, ऐसा, अब देखो बच्चा, क्या होगा, इस पूरे, इस example में, B cross B, तो तुम्हारा constant है, B constant है, B constant है, दोनों के बिच में, angle 90 degree आ रहा है, तो वो भी तुम्हारा constant हो जाएगा, तो B cross B, तुम्हारा बाहर आ जाएगा, और तुम्हारा DL vector क्या होगा, यह पूरा length हो जाएगा, तो in this example, है ना, बताओ बच्चा, यह वाला क्या हो जाएगा, बताओ, in this example क्या हो जाएगा, बोले बच्चा, what is VP minus VQ, कितना हो जाएगा, B into B into L हो जाएगा, होगा ना, बोले बच्चा, ठीक है, तो यह तो तुम्हारा बच्चा, potential difference हो गया, लेकिन क्या potential difference आना ही sufficient है, कि वो EMF का काम कर सकता है, ऐसा नहीं है, अगर ऐसा होता, तो मेरा capacitor भी EMF का काम करता है, लेकिन हम पढ़ाते समय, electricity पढ़ाते समय बतायते हैं, कि capacitor जो है बच्चा, वो EMF का काम नहीं करता है, तो देखो बच्चा, ये वाला जो potential difference ना, EMF का काम करेगा, कैसे करेगा, तो example ले लो बच्चा, कि मान लेते हैं कि इसको एक, wire से connect करते हैं बच्चा, through resistor है ना, ऐसे, तो जैसे ही स्विच को close करेंगे, current ऐसा दोड़ेगा, बच्चा ये सवर ना, क्योंकि ये तुम्हारा P higher potential पे, क्यों तुम्हारा lower potential current ऐसा दोड़ दाएगा, तो current दोड़ना है, इसका मतलब क्या हुआ, effectively इसका मतलब ये हो रहा है, कि ये positive charge, इधर flow करके जाएगा, और बच्चा यहां पर जाके deposit हो जाएगा, तो हुआ क्या, positive charge खतम होने लगा, और तुम्हारा negative charge भी खतम होने लगा, तो ये जो potential difference है, ये तुम्हारा खतम होने लगा, तो बैटरी में क्या होता है, कि वो जो potential difference को constantly maintain करना रहता है, तो वहाँ पर एक battery force लगाए होए थे, तो बता बच्चा यहां पर ये जो charge खतम हो रहा है, उसको restore कोन करेगा, who will restore that discharge बताओ, if magnetic, हाँ, very good बच्चा देखो, अभी क्या था, जब equilibrium था ये सब, तो तुम्हारा दोनों force, ये वाला force और ये वाला force तुम्हारा क्या था, balance था, ठीक है, जैसे ही तुम्हारा ये charge जब खतम हो रहा है, तो ये वाला कमजोर हो रहा है, तो ये वाला कमजोर हो रहा है, तो ये अपना रंग दिखाएगा, है ना, और ये फिर क्या करेगा, बच्चा, electrons को नीचे घसीतना शुरू करेगा, और फिर यहाँ पर negative charge, और डेफेसेंसी करन, यहाँ पर positive charge फिर आ जाएगा, so this is a continuous process, यह हमेंसा maintained रहता है, ठीक है ना, so are you getting this problem, बोलो बच्चा, संगना है सब को, बहुत कुछ है इसमें, लिखो सब लोग, बहुत कुछ है, चलो बच्चा, लिख लिए तो बोलो, आगे बढ़ेंगे, देख रहा है बच्चा, यह कितना dangerous है, देखो न बच्चा, यह वाला, यह से डर लग रहा है, क्या इससे देखके, cross product भी है, dot product भी है, और उपर से integration भी है, ले, सब कुछ आ गया ना इसमें, cross product भी है, dot product भी है, और integration भी है, है ना बच्चा, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको हम बहुत simplify कर देंगे, ठीक है ना, इसको बहुत simplify कर देंगे, ठीक है ना, ऐसा, चलो इसको लिख लो, फिर आगे बढ़ते हैं, बच्चा लोग, जब हो जाए तो बोल दे ना जी, हुआ? अज़े चलो जो घुआ है घृच्चा है ना, तो अब हम पढ़ाएंगे ठोरा सा वेक्टर वेक्टर पढ़ाएंगे, बच्चा, तो देखो बच्चा है ना, उसको आसान करने के लिए ठीक है ना, बहुत असान चीज है वो, गंदा दिख रहा है बहुत आसान हो ठीक है ना देखना अब यहाँ पर टॉप टॉपिक लेखेंगे बच्चा स्केलर ट्रेपल प्रोड़क्ट तो बड़ा इंट्रेस्टिंग चीज़े बच्च तो देखो अगर माल लेते हैं तीन वेक्टर है ए वेक्टर क्रास बी वेक्टर डॉट सी वेक्टर है ना इसी को बच्चा बोलते हैं क्या स्केलर ट्रिपल प्रोड़क्ट बोलते हैं ठीक है ना स्केलर ट्रिपल प्रोड़क्ट बोलते हैं ठीक है झाल झाल सब्सक्राइब करें लाइन पर है तो इसमें तो कोई लो अब बहुत कट रहा है हाजी आवाज कट रहा है क्या अच्छाइब करें लाजस्ट झाल झाल देखो बच्चा नेटवर्क चेंज कर दी है अभी बोलना ठीक है अभी आ रहा है वाज ठीक से अभी मान रहा है आज यू कर लते हैं बता देखो ए वेक्टर पैरलल सी वेक्टर ठीक है ना तब हम इसको प्रूव कर देंगे तब भी जीरो होगा तो देखो बच्चा केना इससे बच्चा है ए वेक्टर क्रोस बेक्टर इस पर्पेंडिकूलर टू ए वेक्टर बता है ना ए क्रोस बेक्टर टू ए वेक्टर ठीक है so this imply this imply कि a वेक्टर क्रोस बेक्टर is perpendicular टू सी वेक्टर क्योंकि a और सी पैरलल है ऐसा तो this imply a वेक्टर क्रोस बेक्टर जो निकल के आएगा उसका डॉट प्रूट लेगा तो तो c से तो वो क्या होगा जीरो नहीं होगा बोले बच्चा है ना क्योंकि cos 90 0 हो जाएगा are you getting this point बोलो बच्चा yes or no है ना तो यह बहुत important property है ठीक है ना यह बहुत important property है if any two vectors are along same line then a cross b dot c is 0 ठीक है दूसरा property पता है बच्चा क्या है दूसरा property और भी interesting है देखो if a vector b vector है ना दूसरा property ठीक है if a and c vector are mutually perpendicular then a vector cross b vector dot c vector का magnitude तुम सीधे लिख सकता है a b c बस magnitude of a magnitude of b magnitude of c यही पर देखो example देखो बच्चा ऐसे यहाँ पर क्या है कि b vector तुमारा ऐसा था b vector तुमारा अंदर के और था और l vector तुमारा ऐसा था तो बताओ तीनों क्या mutually perpendicular है yes or no बोलो बच्चा yes sir तो इसी लिए यहाँ पर answer क्या आएगा b into v into l आया ठीक है ना इसी लिए बच्चा यहाँ पर emf कितना आया था b into v into l ठीक है ऐसा तो इसी लिए बच्चा यहाँ पर बेखो b into v into l ठीक है is it clear तो हमेशा क्या करना है बच्चा तीनों को है ना बस खतम हो जाएगा कहाने उसी में और बस v v l कर देना है ठीक है ऐसा अब बोलेगा sir कैसे पता करेंगे कौन सा higher potential पर होगा कौन सा lower पर यह तो बस कली magnitude ना हुआ बच्चा कौन सा higher potential पर होगा कौन सा lower potential यह कैसे पता करेंगे तो इसका पता करने का तरीका है direction of v cross v बताओ बच्चा यहां पर देख के बताओ इसी में direction of v cross v बताओ तो किधर है बोलो किधर है बच्चा v cross v ऊपर या नीचे बोलो ऊपर तो ऊपर है मतलब ऊपर तुमारा positive charge रहेगा ठीक है ना या कि ऊपर तुमारा higher potential पर होगा ठीक है ना तो direction of v cross v तुमारा क्या बताओगा क्या बताओगा बच्चा कि कि side तुमारा higher potential पर है is it clear बोलो बच्चा yes or no ठीक है और एक बात क्या ध्यान रखना है ये वाला जो चीज है ना ये वाला चीज देखो ये चीज ये वाला चीज इसको हम लोग बोल चकते हैं small EMF small EMF in segment DL ऐसा है ना और तुमारा सारा element में DL DL में सारा में तुमारा निकाल के जोड देंगे तुसी को तो बच्चा Integism कहते हैं ठीक है ना ऐसा चलो इसको लिख लो फिर आगे बढ़ते हैं बच्चा ठीक है इसका इसका ट्रिपल प्रडट को और भी कुछ-कुछ होता है बच्चा लेकिन इतने दो से हम लोग काम चला लेंगे तो इतने इसे पढ़ा रहे हैं ठीके ना और भी प्रॉपर्टीज होता है चलो आगे बढ़ें बोलो बच्चा लो सो देखो बच्चा ऐसा अभी क्या करेंगे बच्चा EMF induced EMF induced EMF induced in wire of random shape मतलब क्या है इस तरह से कुछ wire लेलो बच्चा ऐसा ऐसा कुछ भी random से wire लेलो ठीक है इस तरह से ठीक है और माल लेते हैं कि तुम्हारा b cross b जो है ना वो constant है है ना assuming b vector cross b vector is constant ठीक है ऐसा तो बताना है कि इस wire में कितना EMF induced होगा ठीक है सो क्या होगा बच्चा E is equal to integration b b vector cross b vector dot dl है ना और पूरा the length of the connector में करते हैं length of the connector ठीक है तो क्या हो जाएगा बच्चा देखो so E is equal to है ना b vector cross b vector तो बाहर आ जाएगा dot लेके आएगा integration dl vector over the entire length now tell me बच्चा what is the integration of dl vector बोलो बच्चा क्या हो जाएगा पता पता यह पता displacement यही तुमारा बच्चा l vector हो जाएगा ठीक है तो यह क्या करेंगे E is equal to b vector cross b vector dot l vector हम लोग बच्चा इसका केवल magnitude ही जाने को कोशिस करेंगे और direction कौन सा high potential पर होगा कौन सा low पर होगा वो बस b cross b का direction चेकर के निकाल लेंगे ठीक है ना ऐसा है is it clear बोलो बच्चा सब इसमें यह देख लो बच्चा यह चीज़ को constant माना गया है तब ही बच्चा तुमारा integration से बाहर निकला है अगर यह constant नहीं रहेगा तो यह चीज़ को अंदर ही evaluate करना है और फिर integration करना है ठीक है यही rule है लिख लो फिर आगे बढ़ते हैं चलो देखो अब एक हम दो problem discuss करेंगे ठीक है बच्चा छोटा चोटा प्रवलम है सीखने के लिए माल लेते हैं बच्चा की इस तरह से length है यह तुमारा rod है जिसका length माल लेते हैं याइल इज इकल ते डूट टू मिटर अलल इज उकल टो मिटर ठीक है एल इज उकल तूट टू मिटर, ओ घग है ठीक है magnetic field तुमारा बच्चा आनदर है फी इज hiss इकल टू पोर टेस्ला ठीक है लेकिन इसका velocity ना ऐसा है ऐसा, आपको बताना है कि P और Q के बीच में कितना EMF induced होगा, ठीक है, तो हमें पता है क्या बच्चा, यह देखो, हम लोग क्या करेंगे, सीधे बताते हैं करना क्या है, ठीक है न, हम बहुत जिता वेक्टर में डेरिविशन नहीं करेंगे, ठीक है, डर भी सकता है, तो इस भी का दो कॉंपोनेंट में थोड़ो बच्चा इसको, एक कॉंपोनेंट यह होगा, दूसरा कॉंपोनेंट यह होगा, लेट उस कॉल दिस प 30, 18 मीटर, and this is coming as 5, 30 into 4 by 24, मीटर पर सेकंड, यह भी मीटर पर सेकंड, ठीक है, 30 into 4 by, ठीक है, ऐसा होगया, अब बताओ बच्चा, किस कॉंपोनेंट के लिए, इंड्यूस्ट इम्फ जीरो हो जाएगा, बताओ बच्चा, किस कॉंपोनेंट के लिए, इंड्यूस्ट यही का यूज करना है ढंग से, है ना, तो यह तुम्हारा क्या है, भी पैरलल और यह लेंथ, दोनों सेम लाइन में है, तो यह वाला जो स्केलर ट्रिवल प्रड़क्ट होगा, जीरो हो जाएगा, लेकिन इसके लिए तुम देखो बच्चा, क्या है, इस तरह से है, भी पर पर्पेंडिकुलर इस तरह से है, और तुम्हारा भी बच्चा अंदर की और है, तीनों मीट्वली पर्पेंडिकुलर हो गया, तो बता बच्चा, इमफ कितना होगा, जीरो से बता, सबको मल्टिप्लाइ कर देंगे, फोर इंटू टू इंटू इंटू एटीन, ठीक है, त जीरो इंटू इंटू एटीन, जीतना होगा, वही आंसर होगा, एक सो साथ में से सोला चला जाएगा, जो आंसर होगा, ठीक है, ठीक है, is it clear बच्चा everyone, बोलो, आप बोलेगा कि सर कौन सा हाई पोटेंशल पर होगा, कौन सा लोग पोटेंशल होगा, तो तुम बस बच्च भी perpendicular cross भी कर लो, तो तुम्हें दिखेगा कि यह higher potential पर आएगा, यह lower potential पर आएगा, हो गया काहनी कतम, इतना ही करना है ठीक है, ठीक है, ठीक है, चलो, आगे बढ़े, बोलो बच्चा यह सर नो, ठीक, एक और प्रलूम देखो बच्चा, ठीक है न, एक और प्रलूम देखो मान लेते हैं बच्चा कि इस तरह का, तुम्हारा एक quarter circle है, ठीक है न, इस तरह का quarter circle है, जिसका radius है, लेट से बच्चा 2 meter यह भी है, तुम्हारा 2 meter ठीक है न, और यह तुम्हारा पूरा जो quarter circle है, इस तरह से भाग रहा है, let's say 20 meter per second से, in this magnetic field, ठीक है, यह तुम्हारा है, B is equal to, let's say 2 tesla, आपको बताना है, इस segment में पूरा induced EMF कितना है, बच्चा यह बताना है, ठीक है, तो देखो, क्या हो जाएगा बच्चा, L vector होगा, यह वाला तुम्हारा L vector use करना पड़ेगा है न, ऐसा L vector से use करना पड़ेगा, ठीक है न, ऐसा, तो L का ब दूसरा यह वाला, ठीक है न, so I will call this as L parallel, and I will call this as L perpendicular, now tell me बच्चा, कौन सा component के लिए, तुम्हारा EMF 0 होगा, बोलो, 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 जी, L parallel, ठीक है न, because यहां तुम देखो कि L parallel और B, यह तुम्हारा क्या है बच्चा, same line में है, तो उन लोग के लिए तो 0 हो जाएगा, ठीक है, और तुम देखेगा कि L perpendicular ऐसा है, इस इस L perpendicular और तुम्हारा B बच्चा ऐसा है, और तुम्हारा B तुम्हारा अंदर की और है, तो सीधर तिनों को multiply करेंगा, कितना हो का अंसर, EMF is equal to 2 L into 2 into 20 ऐसा, तो यह कितना हो जाएगा बच्चा, 4 into 80 V, कौन सा higher potential पे होगा बच्चा, तो B cross B करो, B cross B किदर आ रहा है बच्चा, ऊपर के तरह तो प्लस होगा और यह माइनस होगा, is it clear, बोलो, हाँ सर, ठीक, इसको लिख लो, तो यह जो 80 V आया है ना बच्चा, यह तुम्हारा क्या है, हाँ बोलो बोलो कुछ बोल रहा है क्या, V vector को L vector और उसका perpendicular resolve कर सकते हैं, किसको, किसको, V vector को, हाँ, हाँ, कर सकता है, दोनों में से कोई भी कर सकता है, बच्चा, तुम्हारा ट्रिक है, ठीक है ना बच्चा, एकदम कर लेगा, ठीक है, वही तो सिखा रहे है, बच्चा, जब जो आसान लेगे, वो करो, बस तुम्हे खाली ढूंडना है क्या, कि तीनों को perpendicular करने का कोशिस करना है, बात संज में आ रहा है, वही तुम्हारा ट्रिक है, तो तुम चाहो तो बच्चा भी को कर लो, क्या हमें यहां पर भी को जोल नहीं कर सकता था, बिल्कुल कर सकता था, मेरा आंसर बिल्कुल आएगा बच्चा, एकदम आंसर आएगा, करकर देख सकता है, ठीक है? हाँ सर, तो तुम्हारा बच्चा भी का कॉंपोनेंट ऐसा ऐसा है, ऐसा तुम्हारा भी है ना, तो एक कॉंपोनेंट इधर आएगा, दूसरा बच्चा यह होगा, एंगल तो देखी रहा, 45 डिग्री होगा, तो कितना होगा है, 20 by root 2, ठीक है? और यह भी हो जाएगा बच् यह देखो, यह वाला वेलासिटी, यह वाला बच्चा मेरा लेंथ, और यह तुम्हारा बी, तीनों मीच्चिली परपिंडिकल होगा, 20 by root 2, यह हो गया बी, इंटू बी कितना होगा, 2, इंटू लेंथ कितना होगा, लेंथ होगा, 2 root 2, ठीक है? यह गया, यह गया, तो कितन आगे बच्चा, 80 volt, is it clear? से नहीं आएगा, टिंचन नहीं लेंगा, ठीक है? चलो, अब देखो, अब एक चीज और जान लो बच्चा, उसके बाद चले जाना, ठीक है ना, क्या चीज, देखो, यह बच्चा, यह जो 80 volt आया ना, इसमें बच्चा, net EMF आया है, लेकिन तुम देखो, ऐसे, ऐसा है ना, तो यहाँ पर तुमारा DL वेक्टर कैसा है, इस तरह से, this is your DL, यह तुमारा है बच्चा, B, और B तुमारा अंदर है, तो तीनों क्या है बच्चा, mutually perpendicular हो, तो यहाँ पर जो small EMF आएगा, small EMF, यह तुमारा क्या हो जाएगा, बच्चा, B, B into DL, ऐसा, और यहाँ पर DL तो तुमारा ऐसा आएगा बच्चा, और तुमारा velocity वेक्टर भी ऐसा आएगा, और B तुमारा अंदर की और है, तो यहाँ पर बच्चा, तुमारा small EMF कितना होगा, बोले बच्चा लो, कितना होगा यहाँ पर, बोल, 0, क्यों, B वेक्टर और DL, तुमारा क्या है बच्चा, पैरलल है, उसी तरह से यहाँ पर भी कुछ और value आएगा, कुछ और value आएगा, बच्चा, सभी में हलका छोटा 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 बैटरी बनेगा, बच्चा, छोटा छोटा बैटरी बन रहा है, सब तुमारा क्या है, सीरीज में है, यही पर क्लास खतम करेंगे अब